दोस्तों, स्वागत है आपके अपने ही चैनल Massab ki Pathshala में। देखिए, एक फेज़ के चुनाव हो चुके हैं पंद्रह अप्रैल को, हमारे यहाँ पंद्रह अप्रैल को ही चुनाव थे। तो आपको कोई भी प्रपत्र करना है, कैसे लिफाफा भरना है, कब लिफाफा भरना है और कौन सी चीज़ इम्पोर्टेंट है और कौन सी चीज़ आपको नहीं करनी है, ये आपको सब कुछ इस वीडियो में बताया जाएगा। चाहे आप पीठासीन हो, P1 हो, P2 हो, कैसे स्मार्टली वर्क करना है आपको। और जब आप छः बजे या सात बजे जब मतदान ख़त्म हो जाता है, जब आप पेटी को सील कर देते हैं, तो उसके बाद जब आप ब्लॉक पे पहुंच जाएं तो तुरंत आपको कैसे सामान जमा करना है। जब किसी भी ने भी नहीं कर पाया होगा उससे पहले ही आप अपना काम फिनिश करके सामान जमा कर सकते हो। तो देखते हैं क्या क्या करना है आपको और कब कब करना है और कैसे कैसे करना है। देखिए, जब आपकी ड्यूटी लगती है, जब आपको डिकोडिंग लेटर मिल जाते हैं जिसमें आपको मतदान स्थल का पता चल जाता है कि आपकी कौन से मतदान स्थल पर ड्यूटी लगी है, तो फिर आपका काम होता है कि अपनी स्टेशनरी और मतपेटी प्राप्त करना। कुछ ज़िलों में क्या है कि ट्रेनिंग के टाइम पे स्टेशनरी नहीं दी गई है, लिफाफे नहीं दिए गए हैं, तो उनको एक दिन पहले ही वो लिफाफे वगैरह देंगे। तो कैसे क्या करना है, देखिए, सबसे पहले ये एक लेटर मिलेगा आपको, ये बहुत इंपॉर्टेंट लेटर है, निर्वाचक नामावली की प्रतियां थ्री। ये आपको चेक कर लेनी है, तीन प्रतियां हैं कि नहीं है, कटी फटी तो नहीं है और सही है कि नहीं है। निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों की सूची सभी चारों पदों हेतु, अगर चार पदों हेतु इलेक्शन हो रहा है, सदस्य ग्राम पंचायत, प्रधान, क्षेत्र पंचायत सदस्य और जिला पंचायत सदस्य। अगर चार के लिए हो रहा है तो चारों की मिलेंगी, तीन के लिए हो रहा है तो तीन की मिलेंगी और दो के लिए हो रहा है तो दो की मिलेंगी, अगर एक के लिए हो रहा है तो एक की मिल जाएगी आपको। अमिट स्याही, ये भी चेक कर लेनी है आपको, अमिट स्याही इसमें दो लिख रहा है, दो नहीं हो तो कम से कम एक होनी जरूर चाहिए। सुविन्नक चिन्ह वाली मोहर, सुविन्नक चिन्ह वाली दो मोहर होती हैं, एक सिंगल बॉर्डर की और एक डबल बॉर्डर की, वो भी चेक करनी है आपको। पेपर सील, तो पेपर सील हर जगह अलग अलग दे सकते हैं, कहीं तीन दें, कहीं चार दें, कहीं छः दें, तो पेपर सील इसमें जीरो चार दी है, वो भी आपको चेक कर लेनी है। मतपत्र पर लगाने के लिए arrow cross seal, arrow cross seal चार देते हैं, ये भी होने चाहिए। पीठासीन अधिकारी के लिए धातु मुद्रा मेटल सील होती है एक, इसको भी आपको चेक कर लेना है। और मतपत्र आवश्यकता अनुसार, आवश्यकता अनुसार का मतलब ये है कि जितने भी निर्वाचक नामावली में आपके वोटर्स होंगे उतने ही देते हैं।
उससे ज़्यादा दे सकते हैं लेकिन उससे कम नहीं देंगे। अगर कम दे रहे हैं तो आपको उनसे बात करना है। और देखिए यहाँ पे क्रमांक से क्रमांक तक लिख के देंगे, कुल कितने मतपत्र दिए क्षेत्र पंचायत के लिए, कितने मतपत्र दिए और जिला पंचायत सदस्य के लिए कितने मतपत्र दिए। देखिए इसमें काउंटिंग आप कैसे मैच करेंगे, जैसे थ्री फोर नाइन ज़ीरो में से ज़ीरो नाइन एट माइनस करेंगे, ये ज़ीरो नाइन एट नहीं है, ये ज़ीरो नाइन नाइन होगा। ज़ीरो नाइन नाइन को जब माइनस करेंगे आप तो क्या आएगा, three ninety one. Three ninety one और ये नाइन्टी नाइन वाला भी होगा इसके अंदर, तो ये एक और ऐड कर दोगे तो ये थ्री नाइन्टी टू हो गया। अब देखिए ये जैसे प्रधान पद हेतु आपको ये उम्मीदवारों की सूची मिली है, इस पर मेन चीज़ क्या है, बूथ संख्या लिखा होगा। जो प्रधान पद के उम्मीदवारों की सूची है उन पर बूथ संख्या लिखा होता है। ऐसे ही जब आपको अगर सदस्य ग्राम पंचायत का इलेक्शन हो रहा होगा, ज़्यादातर निर्विरोध चुन लिए गए हैं, अगर हो रहा होगा तो सदस्य ग्राम पंचायत के लिए वहाँ पे बूथ संख्या नहीं, वहाँ पे वार्ड लिखा होगा कि वार्ड एक से कौन लड़ रहा है, वार्ड दो से कौन लड़ रहा है, वार्ड तीन से कौन लड़ रहा है। तो यहाँ पे ये इनकी ग्राम पंचायत प्रधान उम्मीदवार की सूची है, इसमें इलेवन लड़ रहे हैं, ग्यारह। ऐसे ही निर्वाचक लड़ने वाले उम्मीदवारों की संख्या, ये क्या है, प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक सत्रह, ठीक है। इसमें क्या है, ये जिला पंचायत सदस्य के लिए लड़ रहे हैं, तो ये निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक हो गया। देखिए ये बीडीसी का है, बीडीसी में रीना देवी नगला छत्ती ऐसे लिखा हुआ है, तो बाढ़ में अन्य कोई प्रत्याशी नहीं है, तो ये निर्विरोध चुन लिए गए, तो इनका इलेक्शन नहीं होगा और इनके बैलेट पेपर आपको नहीं मिलेंगे। इनका वार्ड नंबर ये है, वार्ड संख्या 55 बीसी लेडीज़। तो क्षेत्र पंचायत सदस्य के उम्मीदवारों की सूची है, लेकिन ये निर्विरोध चुन ली जाएंगी क्योंकि इनके जब कोई है ही नहीं सामने तो इनका इलेक्शन नहीं होगा। तो यहाँ पे ये क्षेत्र पंचायत है सादाबाद। क्षेत्र पंचायत का मतलब होता है कि आपका वो ब्लॉक, ब्लॉक लिखा होगा वहाँ पे और उसका वार्ड संख्या होगा। तो क्षेत्र पंचायत में ब्लॉक और वार्ड संख्या होता है। ग्राम पंचायत प्रधान में सिर्फ बूथ संख्या होता है, उसका वार्ड नहीं होता है। सदस्य ग्राम पंचायत में एक बूथ के अंदर वार्ड होते हैं, बहुत सारे वार्ड हो सकते हैं, एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन चार जो भी वार्ड हैं ऐसे होते हैं। और जिला पंचायत सदस्य के अंतर्गत जो जिला होगा आपका, उस जिले का निर्वाचन क्षेत्र होगा। ये आपके आगे काम आने वाले हैं। देखिए इस तरीके से आपको ये रिसीट मेमो, सबसे मेन चीज़ है ये रिसीट मेमो। तो रिसीट मेमो आपको तीन प्रतियों में तैयार करनी है। मतदान के पश्चात पीठासीन अधिकारी द्वारा जमा की जाने वाली वस्तुओं की सूची तीन प्रतियों में तैयार की जाए। अगर ये तीन प्रतियों में तैयार नहीं करी है आपने, और इसी से ही वो मैच करके सारा सामान लेते हैं। इसमें आठ में आठवां जो पॉइंट है उसको जीरो मानिए आप, क्योंकि ये रिपीट पॉइंट है। तो एक से लेके ग्यारह तक को आपको कैसे चेक करना है, क्या करना है, मैं ये सारी चीज़ें आपको अभी बताऊंगा। असांविधिक लिफाफे हो गए, सांविधिक लिफाफे हो गए, और ये अन्य सामग्री हो गई। अन्य सामग्री देखिए सुभिन्नक चिन्ह की मोहर और ये सारी की चीज़ें मैंने आपको अभी बताई हैं।
Arrow cross mark rubber stamp. अब देखिए सबसे महत्वपूर्ण दस्तावेज यही है। देखिए ये नामावली मतदाता सूची है। देखिए मतदाता सूची में एक चीज़ देख लीजिए, जैसे ये विकास खंड है, जैसे ये विकास खंड सादाबाद लिखा है तो ये सादाबाद क्षेत्र, और उसके बाढ़ में, बाढ़ मैंने आपको ऊपर दिखाया था कि पचपन नंबर बाढ़ है जो आपको अलॉट हुआ है, तो वो पचपन नंबर बाढ़ के लिए इलेक्शन होना है। आपको कुछ और होगा और वहाँ यहाँ पे विकास खंड का नाम अलग होगा, वो ही आपको वहाँ पर क्षेत्र का नाम भरना है और वो जो क्षेत्र संख्या होगी उम्मीदवारों की सूची उस पर भरनी है। ये संबंध वार्ड एक दो है, इसका मतलब है कि पहले वार्ड संख्या एक के वोटर लिस्ट में जिनके नाम हैं उनके नाम होंगे, फिर उसके बाद में दो के होंगे। मतदान केंद्र देखिए सेवनटीन है, मतदान स्थल ट्वेंटी सिक्स है, तो मतदान केंद्र सेवनटीन, मतदान केंद्र के अंदर मतदान स्थल होते हैं। एक मतदान केंद्र के अंदर एक दो तीन चार पाँच जितने भी हैं वो मतदान स्थल हो सकते हैं। अब देखिए इस तरीके से आपको मतपत्र मिलते हैं। ये गुलाबी रंग का है तो सदस्य जिला पंचायत का है, और इसमें एक तरफ नाइन हो सकते हैं मैक्सिमम, नाइन से ज़्यादा होते हैं तो दूसरी तरफ आते हैं। देखिए इसमें one two three four five six seven eight nine, nine है और देखिए इधर थ्री है, तो ये ट्वेल्व हो गए, बारह उम्मीदवार लड़ रहे थे। ऐसे ही ये आपका ग्राम पंचायत प्रधान का हो गया। ग्राम पंचायत प्रधान का इनमें छः होते हैं एक तरफ, तो छः और पाँच ग्यारह हो गए, ये छः और इधर पाँच ग्यारह। देखिए ये आपको इस टाइप से दिया जाएगा कि जैसे प्रधान पद के मतपत्र कहाँ से कहाँ तक दिए गए हैं, सिक्स हंड्रेड तक दिए गए। मिसिंग क्रमांक, अगर कोई मिसिंग क्रमांक होता है बीच में तो वो यहाँ पे लिखा होता है, और कुल मतपत्र हो गए सिक्स हंड्रेड। देखिए प्रपत्र इकतालीस का है, इससे आपको सारी चीज़ें मैच कर लेनी है कि आपके बैग में क्या-क्या है और क्या-क्या रह गया है, तो उसको आपको लेके जाना है। देखिए लिफाफे, लिफाफे आपको मिल गए होंगे। अब देखिए क्या है, जो ये सुविन्यक चिन्ह की मोहर है, इसमें ये सिंगल बॉर्डर है। जब आप लगाएंगे तो ये सिंगल बॉर्डर है, इसमें देखिए विकास खंड आ रहा है, मतदान स्थल क्रमांक आ रहा है, ग्राम पंचायत आ रही है और वार्ड क्रमांक आ रही है। जब सदस्य का भरेंगे तो आप वार्ड क्रमांक भी भरेंगे, मतदान स्थल क्रमांक आपकी वोटर लिस्ट में मैंने अभी दिखाया, मतदान स्थल क्रमांक भर देंगे, विकास खंड भर देंगे, ग्राम पंचायत का नाम भर देंगे और विकास खंड भर देंगे। और अगर प्रधान के लिए चुनाव हो रहा है तो ये वार्ड क्रमांक नहीं भरेंगे, ये तीनों चीज़ें भर देंगे। देखिए ये डबल बॉर्डर वाली जो है ये क्षेत्र पंचायत सदस्य और जिला पंचायत सदस्य के लिए है। इसमें सबसे पहले विकासखंड भर देना है और मतदान स्थल क्रमांक भर देना है। इधर और ये जिला, ये तीन चीज़ें दोनों में सेम होंगी। इसके अलावा देखिए निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक कब भरना है और क्षेत्र का नाम कब भरना है। निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक जो जिला पंचायत की जो आपको उम्मीदवारों की सूची है उसमें लिखा होगा तो वहाँ से निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक भरेंगे आप। और क्षेत्र का नाम में आप यहाँ पे कुछ नहीं भरेंगे, जो जिला पंचायत सदस्य का चुनाव है। अगर क्षेत्र पंचायत सदस्य का चुनाव है तो निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक आप कुछ भी नहीं भरेंगे और क्षेत्र का नाम भरेंगे, जो मैंने आपको बताया ब्लॉक और वार्ड संख्या, क्षेत्र की जो वार्ड संख्या, बीडीसी की जो वार्ड संख्या होगी, उम्मीदवारों की जो आपको सूची मिली है उस पर होगी, तो आप यहाँ पे वो भर देंगे। अब देखिए ये सारी चीज़ें मैंने देखिए लिख ली हैं। निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक क्या है, मैंने एक डायरी बना ली। अगर डायरी नहीं है आपके पास में तो चार पाँच पन्ने भी मिलते हैं साथ में, तो उन चार पाँच पन्नों पे ये सारी चीज़ें लिख लेनी है आपको। निर्वाचन क्षेत्र क्रमांक क्या है, जिला, मतदान केंद्र, मतदान स्थल, ग्राम पंचायत, संबद्ध वार्ड क्या है, ये सारी चीज़ें भर ली हैं। अब इसके बाद में क्या करना है आपको, ये सारा काम क्या है, पहले तो आपने वो क्रॉस चेक कर लिए, सबकी क्वांटिटी वगैरह क्रॉस चेक कर ली। अब ये जो ये मैं डायरी वाला काम बता रहा हूँ, पेज पे लिखने वाला काम बता रहा हूँ, ये जब आप बूथ पे पहुँच जाएंगे तब आपको ये चीज़ें करनी है। तो सबसे पहले क्या है, वोटर लिस्ट में आपको पुरुष महिला नहीं होंगे तो पुरुष महिला काउंट कर लेने हैं सावधानी से, पुरुष कितने हैं, महिला कितने हैं, योग्य हो गया, ये वोटर लिस्ट का डेटा हो गया। आपको जो पेपर सील मिली है उनके क्रमांक लिख लेने हैं आपको, और ऊपर से इस्तेमाल करें, नीचे के बाद में जब ज़रूरत पड़े तब ये इस्तेमाल करें। पेटी क्रमांक लिख लेना है आपको। इसके बाद में लिफाफे लिख लेने हैं, कौन से लिफाफे कितने हैं, ये पीले वाले लिफाफे हैं नौ, जो बड़े वाले लिफाफे होते हैं सोलह बाई ग्यारह के, गुलाबी वाले दो हैं, इससे छोटे होते हैं, हरा चार है, ये इससे छोटा होता है, चार नंबर लिखा होगा उसका, और नीले उस पर तीन नंबर लिखा होगा। फिर इसके बाद में जब आप चुनाव कराएंगे तो दो दो घंटे का ये डेटा भरते रहेंगे आप, सात से नौ पुरुष महिला कितने हुए, योग कितना हुआ। मतपत्र, साथ में मतपत्र भी लिख लें, प्रधान ग्राम पंचायत के लिए कहाँ से कितने तक प्राप्त हुए। फिर उसके बाद में क्या है, अप्रयुक्त किंतु पीठासीन की मोहर लगे हुए वो लिख लेने हैं आपको। जब इलेक्शन ख़त्म होने वाला हो या ख़त्म हो गया हो तब उस हिसाब से आपको ये लिख लेने हैं। अप्रयुक्त जिन पे पीठासीन की मोहर भी नहीं है वो लिख लेने हैं, और प्रतिपढ़ जो इस्तेमाल हो चुके उनके प्रतिपढ़ के नंबर लिख लेने हैं, कहाँ से कहाँ तक है। अब देखिए सदस्य जिला पंचायत के लिए भी ऐसे लिख लेने हैं, प्राप्त अप्रयुक्त किंतु पीठासीन की मोहर वाले और अप्रयुक्त और प्रतिपढ़ कहाँ से कहाँ तक इस्तेमाल हुए हैं। अब देखिए आपको रात को ही सा, शाम को पहुँच, शाम से टाइम मिल रहा है तो शाम को ही बना लेंगे, नहीं तो आप रात को ये सारी चीज़ें बना लें। देखिए लिफाफे का कोई रंग का कोई प्रॉब्लम नहीं है, किसी भी रंग के में कुछ भी बना सकते हैं, लेकिन ऐसे बनाएं कि जो लिस्ट वगैरह है वो मोड़नी न पड़े, चिन्हित प्रति मोड़नी न पड़े। दूसरा, वो इजीली सामान उस लिफाफे में आ जाए। तो देखिए ये ये लिफाफे हैं, यहाँ पे आपको दिख रहे होंगे, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, तो आप वहाँ से ये देख सकते हैं। इस टाइप से आप लिफाफे बनाएंगे, साथ में हर एक लिफाफे पे ये लिखेंगे विकासखंड का नाम, मतदान दिनांक, मतदान केंद्र का नाम, मतदान स्थल की संख्या व नाम और जनपद। मतपत्र लेखा रखने के लिए लिखने की ज़रूरत नहीं है, मतपत्र लेखा रख सक लिख सकते हैं आप डायरेक्ट। मतपत्र लेखा सदस्य ग्राम पंचायत, मतपत्र लेखा सदस्य जिला पंचायत, मतपत्र लेखा सदस्य क्षेत्र पंचायत। तो इस तरीके से आप ये लिख लेंगे। ऐसे ही दो नंबर के लिफाफे जो सबसे बड़े होते हैं, तो ये जिसमें ज़्यादा सामान होता है तो वो सबसे बड़े वाले में रख लेंगे आप। उपयोग में न लाए गए मतपत्र, जो मतपत्र के लिए ज़्यादातर बड़े वाले लिफाफे में मतपत्र रख लेंगे, क्योंकि मतपत्र होते हैं बड़े। ऐसे तीन नंबर में और ऐसे ही चार नंबर में। तो ये सारा काम आपको रात में ही कर लेना है। साथ में इनके पीछे लाख से मुंह छोड़ के सब चीज़ को सील कर देना है इस लिफाफे को, सांविधिक हो चाहे असांविधिक हो। जब सांविधिक को जिनको बंद करना होगा उनको बाद में जब काम कंप्लीट हो जाएगा तो उनका मुंह खाली मुंह रह जाएगा, तो मुंह इजीली बंद कर देंगे, बहुत कम काम होगा और जल्दी से हो जाएगा। इसके अलावा आपको जो प्रपत्र हैं चौबीस से लेकर चालीस, वो भी आपको प्रपत्र भर लेने हैं। अब देखिए, सुबह आपने तैयारी कर दी, अंदर बाहर का रास्ता लगा दिया, महिला पुरुष लगा दिया आपने, एजेंट्स की नियुक्ति कर दी, सारी चीज़ें कर दी, सिक्योरिटी वाले बाहर बैठे हैं। और ये देखिए पीछे बाहर की साइड में एक लाइन लगी हुई है, बाहर की साइड में ये लाइन लगी है, आने जाने का रास्ता बना दिया आपने। अब देखिए, पहला जब मतदाता आता है तो सबसे पहले वो पर्ची लेके आएगा P1 के पास में। P1 का क्या काम है कि उसकी पर्ची में जो नाम और सीरियल नंबर लिखा है उसको उससे मैच करना, प्लस उससे वेरिफिकेशन के लिए आईडी प्रूफ लेना। आईडी प्रूफ का भी आपको एक वहाँ से फॉर्मेट मिल जाएगा जहाँ से आपने सारा सामान लिया है। कोरोना किट भी मिलेगी, ये जो रखा है एक लीटर की बोतल रखी है सैनिटाइज़र की, प्लस ग्लव्स हैं, प्लस मास्क हैं, कुछ जनरल यूज वाली दवाएं हैं। तो ये सारा चीज़ आपको वहीं से मिलेगा जहाँ से आप सामान लेंगे। तो वोटर को जब आइडेंटिफाई कर लिया P1 ने, तो P1 जब वोटर को आइडेंटिफाई कर ले तो कैसे उसको मार्क करना है। देखिए, जब पुरुष है तो पुरुष के एक आपको पेंसिल मिली होगी, एक पेंसिल होगी, जब आप देखेंगे अपने बैग में तो एक नहीं तीन चार पेंसिल पड़ी होंगी शायद। तो उन पेंसिलों में क्या है, एक तरफ वो ब्लू कलर की है ब्लू कलर की और एक तरफ है वो रेड कलर की। तो आपको कैसे यूज करना है उस पेंसिल को, जब पेंसिल को छील लेंगे उसके बाद में जो ब्लू कलर की पेंसिल है, अगर जेंट्स आता है वोट डालने के लिए तो जेंट्स के नीचे अंडरलाइन कर देंगे ब्लू कलर की पेंसिल से। और जब महिला आती है तो महिला के नाम के नीचे अंडरलाइन कर देंगे रेड कलर की पेंसिल से और यहाँ पे सही का भी निशान लगा देंगे, उसके सीरियल के आगे सही का भी निशान लगा देंगे। तो पुरुष महिला को ऐसे आपको अपनी वोटर लिस्ट पे मार्क करना है P1 को, इसीलिए इसको चिन्ह कर, चिन्हित कर रहे हैं हम, इसलिए इसको ये चिन्हित प्रति हो गई। ये पेंसिल है, देखिए एक तरफ ब्लू है ये पेंसिल और एक तरफ ये रेड है। उसके बाद में आपको क्या करना है, ये अमिट स्याही लगानी है तिलक की तरह खाल से लेके नाखून तक, इस टाइप से लगानी है। आप उनका टेबल पे हाथ रखवा सकते हो लेफ्ट हैंड, और अंगूठे के पास वाली उंगली पर, तर्जनी उंगली पर, इंडेक्स फिंगर पे आपको इस तरीके से ये अमिट स्याही लगानी है। उसके बाद में आपको पुरुष या महिला जो भी है ये फॉर्मेट आपको मिल जाएंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, या आपके पास में पहले से हो तो वहाँ से उसको यूज कर सकते हैं। देखिए महिला पुरुष को, महिला को मैंने रेड से मार्क किया हुआ पेंसिल से और पुरुष को ब्लू से क्या मार्क किया हुआ। तो इस तरीके से उसी पेंसिल का इस्तेमाल करके आप महिला पुरुष भी मार्क कर लेंगे। देखिए इसी सीरीज में करिए, पहले वोटर लिस्ट को, फिर अमिट स्याही का लगाना आपका, फिर उसके बाद में पुरुष महिला पर मार्क, और बीच-बीच में आप इनमें भी चेक कर सकते हैं और इनको सीरीज से यूज करें। जैसे अब ये प्रधान ग्राम पंचायत का है, इसमें 2020 लिखा होगा क्योंकि ये 2020 में इलेक्शन होने थे, अभी 2021 में हो रहे हैं। देखिए प्रधान ग्राम पंचायत का ये है मतपत्र, ऊपर जो है ये जो डॉट डॉट पड़े हुए इससे ऊपर है ये आपका प्रतिपर्ण है, इसको प्रतिपर्ण कहते हैं और नीचे वाले को मतपत्र कहते हैं। देखिए इसमें जो प्रतिपर्ण में क्रमांक है नब्बे चौंतीस सात सौ एक, वो ही इस मतपत्र में है नब्बे चौंतीस सात सौ एक। यहाँ पे निर्वाचक नामावली की भाग संख्या भरनी है आपको और निर्वाचक की क्रम संख्या भरनी है। निर्वाचक की क्रम संख्या आपको ज़रूर भरनी है। भाग संख्या अगर आपको इतना टाइम नहीं है और ज़्यादा चुनाव करा रहे हैं तो खाली क्रम संख्या क्रम संख्या भरते रहिए और भाग संख्या को भरने की इतनी आवश्यकता नहीं है। और अगर आपके पास में समय है तो मतदान स्थल की जो संख्या है उसको लिख दीजिए। हस्ताक्षर अंगूठे का निशान हर एक वोटर का करवाना है तो कैसे करवाएंगे, यहाँ पे देखिए ऊपर पिन लगी होगी तो इस पिन को मत निकालिए, पिन को लगे रहने दीजिए। और हस्ताक्षर अंगूठे निशान जब आपको P one, P one, P two को ये दे देगा, जो मतदान अधिकारी प्रथम है वो पर्ची दे देगा मतदान अधिकारी द्वितीय को, तो पर्ची से वो निर्वाचक की क्रम संख्या लिख लेंगे और यहाँ पे हस्ताक्षर यहाँ अंगूठे का निशान लगवाएंगे। अब देखिए इसके बाद में क्या है, कि अगर P2 इनको मोड़े तो उसके पास में बहुत कम समय होगा और ये जल्दी से काम नहीं हो पाएगा। तो पीठासीन को उस उस टाइम पे, मतदान के टाइम पे, उस टाइम पे कोई काम नहीं होता है तो पीठासीन को चाहिए कि वो उसकी मदद करे और वो जैसे प्रतिपर्ण वो फाड़ेगा। ऊपर से जो प्रतिपर्ण है यहाँ पे एक पतली पत्ती होगी, वो पतली पत्ती यहाँ पे रख के वो प्रतिपर्ण फाड़ेगा। उम्मीदवार लड़ रहे हैं तो इसको ऐसे मानिए, इधर का एक भाग और इधर का एक भाग। इस प्रतिपर्ण को फाड़ लिया आपने तो मतपत्र अलग हो गया और प्रतिपर्ण अलग हो गया। अब देखिए इसमें दो भाग हैं, भाग एक और भाग दो। देखिए भाग एक में जब कोई मतदाता यहाँ पे स्टैंप लगाएगा, यहाँ पर जब साथी वाली मोहर लगाएगा, जब मोहर लगाएगा, अगर उस आपने सीधा डायरेक्ट मोड़ दिया, ये बीच में से आधा मोड़ दिया, तो ये वाली मोहर इधर आ जाएगी और उसका वोट खराब हो जाएगा। तो इसलिए ये आपको मोड़ के देना है, पहले यहाँ से लेके यहाँ तक आधा मोड़ना है, इसको आधा इस तरफ मोड़ देना है, ऐसे इसको आधा इस तरफ मोड़ देना है। फिर उसके बाद में दोनों को फिर एक दूसरे को ऊपर मोड़ देना है, फिर हॉरिजॉन्टल में मोड़ना है दो बार या तीन बार, अगर ज़्यादा बड़ा है मतपत्र तो तीन बार मोड़ देना है, नहीं तो दो बार मोड़ देना है। और इसके बाद मतपत्र खोल के मतदाता को दे देने हैं, जिससे वो अपना मत व्यक्त कर सके। और जब वो यहाँ पे मत व्यक्त कर लेगा अपना, यहाँ पे मोहर लगा देगा, तो मोहर लगाने के बाद में वो P3 के पास में आएगा। P3 यहाँ पे बैठा है, ये मतपेटिका को लेके, और ये पुसर है, जैसे मत डालते हैं तो ऊपर आ जाते हैं, उनको अंदर करने के लिए ये पुसर का इस्तेमाल करता है, इसमें जगह होती है उसमें। अब देखिए क्या है, मतदाता ने वोट दे दिया, उसने मोहर लगा दी साथिया वाली, फिर वो इसमें डाल देगा। इसी तरीके से आपका चुनाव चलता रहेगा। तो पीठासीन को चाहिए कि वो मोड़ने में या दूसरे काम करने में हेल्प करे। अगर तीनों चारों जो कर्मचारी हैं आपके वो सारे पढ़े लिखे हैं और सारे काम कर सकते हैं, तो आप P1 P2 पीठासीन को भी कुछ कुछ समय में चेंज कर सकते हैं और सारे लोग मिलके जल्दी से जल्दी कार्य कर सकते हैं। आई होप कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब भी आपको कोई कन्फ्यूजन है, कोई भी प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर मेरे व्हाट्सअप या टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े हुए हैं तो आप वहाँ पे मेरा नंबर मिल जाएगा, तो आप वहाँ से पूछ सकते हैं। इस तरीके से आपने सारी चीज़ें कर ली। जब छः बजे आप इसको मतपेटिका को बंद करके सील कर देंगे तो सबको दिखा देंगे एजेंट को, और जो घोषणा पत्र है आपका मतदान के अंत की घोषणा पत्र, उसको साइन करा लेंगे और आप सारा सामान लेके अपने ब्लॉक ऑफिस में पहुंच जाएंगे और वहाँ पे आपने जो जो काम बचा है उसको कंप्लीट करके और सील करके और जल्दी से जल्दी आप जमा कर पाएंगे।